अगर आपने जस्ट रिसेंटली एक लैपटॉप परचेज़ किया है और आप लैपटॉप के ज़्यादातर फीचर्स के बारे में अवेयर नहीं हैं, so in that case you can just continue with this video, because आज के वीडियो में मैं आपको लैपटॉप के कुछ ऐसे बेसिक से और कुछ एडवांस फीचर्स के बारे में बताऊंगा जो स्पेशली बिगिनर्स लोगों को इससे ज़्यादा हेल्प होगी। So let's start with the video. तो यहाँ पे जो फर्स्ट फीचर है लैपटॉप का कि आप अपने विंडोज़ 10 के लैपटॉप में एक एग्जिस्टिंग अकाउंट के अलावा एक अनदर यूज़र अकाउंट किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पे साइन इन ऑप्शन में आना है। देन यहाँ पे नीचे के साइड में एक और ऑप्शन होगा फैमिली एंड अदर्स यूज़र्स, इस पे आना है। देन इसके बाद इस ऑप्शन पे सिंपली क्लिक करना होगा। देन यहाँ पे लास्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। देन इसके बाद add a user account. Then इसके बाद यहाँ पे जिस भी पर्सन के नाम पे आप एक यूज़र अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं या तो फैमिली मेम्बर्स के यूसेज के लिए आप यहाँ पे क्रिएट करना चाहते हैं तो आप कोई भी नाम यहाँ पे सेट कर सकते हैं, इट्स ओके। देन इसके बाद लेकिन यहाँ पे पासवर्ड्स भी सेट करना ज़रूरी है, so just keep this in your mind. उसके बाद यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चंस के आंसर सेट करना भी ज़रूरी है। इन केस अगर आप अपना पासवर्ड भूल जाओ तो ऐसे केसेस में आप इन सिक्योरिटी क्वेश्चंस के हेल्प से लॉगिन कर पाओ विदाउट पासवर्ड। तो यहाँ पे ये यूज़र अकाउंट क्रिएट हो चुका। तो यहाँ पे यूज़र अकाउंट क्रिएट करना बहुत ही ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल अगर आपके फैमिली में कोई भी लैपटॉप मांगता है यूसेज के लिए तो ऐसे केसेस में आप यहाँ पे न्यू यूज़र अकाउंट पे लॉगिन करके उन्हें सिंपली आप दे सकते हैं, जिससे आपके प्राइवेसी के लीक होने के चांसेस भी नहीं रहेंगे और यहाँ पे फिर आपका एग्जिस्टिंग अकाउंट को आप कम्प्लीटली लॉक रख सकते हैं। It is okay. तो अभी जो नेक्स्ट फीचर है लैपटॉप का कि आप अपने लैपटॉप में जो एप्लीकेशंस होते हैं उन्हें आप किस तरीके से अनइंस्टॉल कर सकते हैं। उसके लिए आपको सर्च बार में जाना है कंट्रोल पैनल के ऑप्शन में और यहाँ पे प्रोग्राम्स एंड एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करने का एक ऑप्शन दिखेगा, सिंपली उस पर विजिट करना है। देन इसके बाद आपको यहाँ पे ये पेज विजिट करेगा। तो जो जो एप्लीकेशन आपको यहाँ पे नहीं चाहिए उन्हें आप सिंपली माउस पे राइट बटन क्लिक करके अनइंस्टॉल कर सकते हैं। मेक श्योर कि आप यहाँ पे लिमिटेड एप्लीकेशन है, जो आप एप्लीकेशन यूज़ करते हैं उन्हीं एप्लीकेशन को यहाँ पे आप इंस्टॉल करिए, अदरवाइज़ आप अननेसेसरी एप्लीकेशन को यहाँ पे इंस्टॉल करके मत रखिए। इससे आप यहाँ पे जो अननेसेसरी स्टोरेज भी बढ़ेगा, इससे आपके लैपटॉप के परफॉर्मेंस पे इसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा।
तो यहाँ पे जो नेक्स्ट फीचर है कि आप अपने लैपटॉप पीसी में एक बैकग्राउंड एप्लीकेशन को किस तरीके से स्टॉप कर सकते हैं, उसके लिए आपको यहाँ पे कहीं पे भी क्लिक करके टास्क मैनेजर में जाना होगा। देन इसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा अननेसेसरी बैकग्राउंड एप्लीकेशन के प्रोसेस को स्टॉप करने का। जो जो एप्लीकेशन आप यूज़ नहीं करते, जो जो एप्लीकेशन को आप नहीं चाहते कि बैकग्राउंड में रन करें, उन्हें आप सिंपली यहाँ से डिसेबल कर सकते हैं। इससे बेनिफिट ये होगा कि इससे आपको पीसी में परफॉर्मेंस आपको बेटर मिलेगा। So in that case you can just disable the unnecessary application, background application. और जितने कम एप्लीकेशन आपके बैकग्राउंड में रन करेगी उतना बेटर आपका पीसी यहाँ पे परफॉर्म करेगा। तो मेक श्योर कि जो भी अननेसेसरी एप्लीकेशन है उन्हें आप सिंपली डिसेबल कर दीजिए, उनके बैकग्राउंड प्रोसेस को स्टॉप कर दीजिए। It will speed up your PC performance. तो यहाँ पे जो नेक्स्ट फीचर है लैपटॉप का कि आप अपने लैपटॉप में एक पास लॉक स्क्रीन पे पासवर्ड किस तरीके से सेट कर सकते हैं। तो पासवर्ड सेट करना यहाँ पे बहुत ही ज़रूरी है बिकॉज ये कंप्लीट प्राइवेसी के रिलेटेड है। तो इसके लिए आपको सेटिंग में जाना होगा, देन अकाउंट ऑप्शन में, देन साइन इन ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे सेकंड लास्ट नंबर पे पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है। देन ऐड बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा पासवर्ड सेट करने का। तो पासवर्ड आपको यहाँ पे थोड़ा सिक्योर रखना है जिससे कि कोई भी इजीली इसको क्रैक ना कर पाए। जैसे कि ये मैंने पासवर्ड यहाँ पे रखा है तो आपको भी इसके रिलेटेड कोई पासवर्ड रखना है। देन इसके बाद नेक्स्ट एंड फिनिश करके ये पासवर्ड को यहाँ पे सेट कर देना है। दैट्स इट. तो उसके बाद आप जब भी अपने लॉक स्क्रीन पे जाएंगे तो वहाँ पर लॉगिन करने से पहले आपको वहाँ पे पासवर्ड का ऑप्शन पूछेगा। You can see that. Then इसके बाद आपको यहाँ से इसी तरीके से लॉक स्क्रीन पे अपने लैपटॉप में पासवर्ड सेट करना है। तो यहाँ पे जो नेक्स्ट फीचर है कि आप अपने लैपटॉप में एक यूज़र प्रोफाइल किस तरीके से सेट कर सकते हैं। So just do as I do.
तो इसी तरीके से आप एक यूज़र प्रोफाइल सेट कर सकते हैं अपने लैपटॉप में। सो, जो नेक्स्ट फीचर है लैपटॉप का कि आप अपने लैपटॉप में एक फिंगरप्रिंट पासवर्ड को किस तरीके से सेट कर सकते हैं। फिंगरप्रिंट पासवर्ड सेट करना बहुत ही ज़रूरी है अगर आपके लैपटॉप में इसका फीचर है तो, बिकॉज ये आपके नॉर्मल पासवर्ड से भी काफ़ी ज़्यादा सिक्योर होता है। अभी सीधी सी बात है कि आप इसके बारे में जानते हो। तो फिंगरप्रिंट पासवर्ड को सेट करने के लिए आपको यहाँ पे सेम सेटिंग के बाद अकाउंट ऑप्शन में, देन इसके बाद साइन इन ऑप्शन में आना है और यहाँ पे फिर आपको फिंगरप्रिंट सेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट सेट करने के लिए सबसे पहले अपने फिंगर को स्कैन करना होगा। तो फिंगर को स्कैन करने से पहले मेक श्योर कि आपका फिंगर यहाँ पे क्लीन रहे, कोई ऑयली जैसा ना रहे जिससे आपको नेक्स्ट टाइम लॉगिन करने के टाइम पे कोई प्रॉब्लम ना हो। देन जस्ट लाइक दिस आपको अपने फिंगर को इसी तरीके से लिफ्ट अप करना है और यहाँ पे अपना फिंगर स्कैन करना है, just like this, that's it. तो इसके बाद आपको यहाँ पे पिन सेट करना है। पिन भी सेट करना ज़रूरी है। इनकेस अगर आपका फिंगरप्रिंट यहाँ पे मैच नहीं हुआ तो आप अपने पिन का यूज़ करके भी अपने पीसी को यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। सो इट इज़ मैंडेटरी। तो यहाँ पे आप अल्फ़ाबेट्स फिंगरप्रिंट पासवर्ड को भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। देन डन, यहाँ पे फिंगरप्रिंट हमारा सेटअप हो चुका। सो, इसी तरीके से आप अपने लैपटॉप में एक फिंगरप्रिंट पासवर्ड को सेट कर सकते हैं। तो गाइस ये थे लैपटॉप के कुछ बेसिक्स और कुछ little bit of advance type के फीचर्स जो बीइंग अ बिगिनर आपको पता होने चाहिए। और ये जो बेसिक बेसिक फीचर्स है ये आपको रोज़ काम आ सकती है आप जब भी आप लैपटॉप यूज़ करो तो। So this was the video specially for beginner. I hope you like it.